हेलो स्टूडेंट्स, कल हमने पार्ट एक बड़े भाई साहब में पढ़ा कि किस प्रकार बड़े भाई की डांट फटकार सुनकर छोटा भाई टाइम टेबल बनाता और उस पर अमल करने की कोशिश करता। लेकिन जैसे ही वह खेल कूद की गतिविधियाँ देखता, उसका मन बिगड़ जाता और वह फिर से खेल कूद में लग जाता। अब हम इसे आज वापस कंटिन्यू करते हैं। सालाना इम्तिहान हुआ, इम्तिहान अर्थात परीक्षा। सालाना इम्तिहान हुआ, वार्षिक परीक्षा हुई। भाई साहब फेल हो गए, मैं पास हो गया और मैं दर्जे में प्रथम आया। मेरे और उनके बीच केवल दो साल का अंतर रह गया। स्कूल में वार्षिक परीक्षा हुई, भाई साहब फेल हो गए और लेखक पास हो गया और वह भी दर्जे में प्रथम, अपनी कक्षा में प्रथम आया। अब उन दोनों भाइयों के बीच केवल दो साल का अंतर रह गया। लेखक के जी में आया, भाई साहब को आड़े हाथों लूँ। आपकी वह घोर तपस्या कहाँ गई? मुझे देखिए, मज़े से खेलता भी रहा और दर्जे में अव्वल भी हूँ, अर्थात मैं अपने दर्जे में अपनी कक्षा में प्रथम भी हूँ। लेकिन वह इतने दुखी और उदास थे कि मुझे उनसे दिली हमदर्दी हुई और उनके घाव पर नमक छिड़कने का विचार ही मुझे लज्जास्पद जान पड़ा। हाँ, अब मुझे अपने ऊपर कुछ अभिमान हुआ और मेरा आत्मसम्मान भी बढ़ गया। भाई साहब का वह रौब मुझ पर न रहा, आज़ादी से खेल कूद में शरीक होने लगा। दिल मज़बूत था, अगर उन्होंने फिर मेरी फजीहत की, फिर उन्होंने मुझे फटकारा तो साफ़ कह दूँगा, आपने अपना खून जलाकर कौन सा तीर मार लिया। मैं तो खेलते कूदते अपने दर्जे में अव्वल आ गया। जवान से यह हेकड़ी जताने का साहस न होने पर भी मेरे रंग ढंग से साफ़ ज़ाहिर होता था कि भाई साहब का वह आतंक मुझ पर नहीं था। <clears throat> कहने का आशय यह है कि जो लेखक थे वह कक्षा में प्रथम आए और प्रथम आने के बाद वह अपने बड़े भाई को अपने मुँह से तो कुछ नहीं कह सकते थे, लेकिन जो उनका बॉडी लैंग्वेज था, जो उनका रंग ढंग था, उससे साफ़ पता चलता था कि वो अब बड़े भाई की आतंक को नहीं मानते, उनकी डांट फटकार को नहीं सुनते। भाई साहब ने भी इस बात को भांप लिया था, समझ लिया था। उनकी सहज बुद्धि बड़ी तीव्र थी। और एक दिन जब मैं भोर का, भोर अर्थात सुबह, भोर का सारा समय गुल्ली डंडे की भेंट करके, अर्थात सुबह सुबह गुल्ली डंडा खेल करके ठीक भोजन के समय लौटा तो भाई साहब ने मानो तलवार खींच ली, तलवार खींच ली, अर्थात उन्होंने फिर से मुझे फटकार लगाई। मुझ पर टूट पड़े और कहने लगे, देखता हूँ इस साल तो पास हो गए और दर्जे में भी अव्वल आ गए, तो तुम तो तुम्हें दिमाग हो गया है। मगर भाईजान, घमंड तो बड़े बड़े का नहीं रहा, तुम्हारी क्या हस्ती है। भाई साहब छोटे भाई को समझाने लगे कि जो घमंड है, तुम जो अपने ऊपर घमंड कर रहे हो कि मैं कक्षा में प्रथम आ गया हूँ, यह घमंड तो बड़े बड़ों का भी नहीं रहा, तुम्हारी क्या हस्ती है। इतिहास में रावण का हाल तो तुमने पढ़ा ही होगा, उसके चरित्र से तुमने कौन सा उपदेश लिया, या यूँ ही तुम पढ़ गए, महज इम्तिहान पास कर लेना कोई चीज़ नहीं, असल चीज़ है बुद्धि का विकास करना। अर्थात लेखक के बड़े भाई के अनुसार ज़िंदगी में पास होना सब कुछ नहीं होता, बल्कि बुद्धि का विकास करना ज़्यादा बड़ा है। जो कुछ पढ़ो, लेकिन उसका अभिप्राय समझो, उसका आशय समझो मतलब समझो। रावण रावण भूमंडल का, समस्त भूमंडल का स्वामी था, ऐसे राजाओं को चक्रवर्ती कहते हैं। आजकल अंग्रेज़ों के राज्य का विस्तार बहुत बड़ा हुआ है, पर इन्हें चक्रवर्ती नहीं कह सकते। संसार में अनेक राष्ट्र अंग्रेज़ों के आधिपत्य को स्वीकार नहीं करते, बल्कि वे बिल्कुल स्वाधीन है, अर्थात अपने अधीन है। रावण एक चक्रवर्ती राजा था, संसार के सभी महीप महीप यानी राजा, उसे कर देते थे, कर मतलब टैक्स। बड़े बड़े देवता उसकी गुलामी करते थे, आग और पानी के देवता भी उसके दास थे, मगर उसका अंत क्या हुआ? घमंड ने उसका नामो निशान तक मिटा दिया। अर्थात लेखक के बड़े भाई कहना चाहते हैं कि जब रावण जैसे बड़े व्यक्ति का घमंड नहीं रहा तो तुम्हारा घमंड कैसे रहेगा? कोई भी उसे एक चुल्लू पानी देने वाला भी ना बचा। आदमी और जो कुकर्म चाहे करे, कुकर्म यानी बुरे कर्म, पर अभिमान नहीं करे, इतराए नहीं। अभिमान किया और दीन दुनिया दोनों से गया। शैतान का हाल भी पड़ा ही होगा। उसे यह अभिमान हुआ कि ईश्वर का उससे बढ़कर सच्चा भक्त कोई है ही नहीं। अंत में यह हुआ कि स्वर्ग से उसको नरक में ढकेल दिया गया। शाह रूम ने भी एक बार अहंकार किया था। भीख मांग मांग कर मर गया। तुमने तो अभी केवल एक दर्जा पास किया है और अभी से तुम्हारा सिर फिर गया, तब तुम तो तुम आगे पढ़ चुके। अर्थात बड़े भाई ने कई उदाहरणों के द्वारा अपने छोटे भाई को समझाया। यह समझ लो कि तुम अपनी मेहनत से पास नहीं हुए, अंधे के हाथ बटेर लग गई। अर्थात किसी कार्य का किसी मतलब अयोग्य व्यक्ति को कोई चीज़ मिल जाना। मगर बटेर केवल एक हाथ, एक बार हाथ लग सकती है बार बार नहीं लग सकती। कभी कभी गुल्ली डंडे से में भी आधा चोट निशाना पड़ जाता है, अर्थात कभी कभी इत्तेफाक से भी कार्य हो जाते हैं। इसमें कोई सफल खिलाड़ी नहीं हो जाता। सफल खिलाड़ी तो वह होता है जिसका कोई निशाना कभी खाली ही न जाए। मेरे फैल होने पर मत जाओ, मेरे दर्जे में आओगे तो दांतों पसीना आ जाएगा, अर्थात तुम बहुत ज़्यादा परेशान हो जाओगे। जब अलजेब्रा और ज्योमेट्री के लोहे के चने चबाने पड़ेंगे, अर्थात तुम्हें अत्यधिक कठिन मेहनत करनी पड़ेगी। इंग्लिस्तान और इतिहास पढ़, इंग्लिस्तान का इतिहास पढ़ना पड़ेगा। इंग्लिस्तान अर्थात अंग्रेज़ों का इतिहास पढ़ना पड़ेगा। बादशाहों के नाम रखना आसान नहीं, आठ आठ हेनरी हो गुजरे, अर्थात <clears throat> आठ इतने सारे राजा हो चुके हैं जिनके सेम सेम नाम थे। कौन सा कांड किस हेनरी के समय में हुआ, क्या यह याद कर लेना आसान समझते हो? हेनरी सातवें की जगह अगर हेनरी आठवां लिखा तो क्या होगा, सारे नंबर गायब हो जाएँगे, सफाचट, सिफर भी ना मिलेगा, सिफर अर्थात जीरो, सिफर भी ना मिलेगा, सिफर भी। हो किस ख्याल में दर्जनों तो जेम्स हुए हैं, दर्जनों विलियम, कौड़ियों चार्ल्स। अर्थात लेखक के बड़े भाई कहना चाहते हैं कि इस इस संसार में एक ही एक ही नाम के कई कई सारे राजा हुए हैं और अगर तुम एक नाम की जगह, एक राजा की जगह दूसरे राजा का सातवीं की जगह आठवां लगा दोगे तो तुम्हारे सारे नंबर गायब हो जाएँगे।
जब इनके बारे में पढ़ते हैं तो दिमाग चक्कर खाने लगता है, आंधी रोग हो जाता है। इन अभागों को नाम भी न जुड़ते थे, अर्थात इन राजाओं को नाम भी नहीं मिलते थे। एक ही नाम के पीछे दोयम, सोयम, चहारुम, पंचुम लगाते चले गए। मुझसे पूछते तो दस लाख नाम बता देता। अर्थात लेखक के भाई कह रहे हैं कि इन्होंने एक ही नाम के पीछे एकम, दोयम, तियम, चोयम इस तरह से लगाया। अगर मुझसे ये पूछते तो मैं उनको कई सारे नाम बता देता। और ज्योमेट्री तो बस खुदा ही खुदा ही पना। ए, बे, जय की जगह अगर ए, ज, व लिख दिया तो सारे नंबर कट गए। कोई इन निर्दयी मुमतहीनों से नहीं पूछता। मुमतहीनों अर्थात परीक्षकों से कि आखिर अ, व, ज और ए, ज, व में क्या फ़र्क है और व्यर्थ की बात के लिए क्यों छात्रों का खून करते हो? दाल भात रोटी खाई या भात दाल रोटी खाई, इसमें क्या रखा है? मगर इन परीक्षकों को क्या परवाह, वह तो वही देखते हैं जो पुस्तक में लिखा है। वे चाहते हैं कि लड़के अक्षर अक्षर रट डाले और इसी रटंत का नाम उन्होंने शिक्षा रख छोड़ा है। अर्थात जो लेखक के बड़े भाई साहब थे, वो रटंत शिक्षा पर बल नहीं देते थे। और आखिर इन वे सिर पैर की बातों को पढ़ने से क्या फ़ायदा? इस रेखा पर वह लंब गिरा दो तो आधार लंब से दुगना होगा, पूछिए इससे क्या प्रयोजन? अर्थात उन्होंने गणित के उदाहरणों को बताते हुए कहा कि अगर तुम ऐसा करोगे तो ये होगा। इस तरह से उन्होंने पूछा कि इन सब चीज़ों से क्या मतलब है? दुगना नहीं, चौगुना हो जाए या आधा ही रहे उसकी बला से, लेकिन परीक्षा में पास होना है तो हमें यह सब चीज़ें याद करनी ही पड़ेगी। इस प्रकार से लेखक के बड़े भाई ने उन्हें कई सारे उपदेश दिए। Thank you.